महल के नीचे दबा है खजाना ऐसी रहसे में कहानिया तो आपने जरूर सुनी होगी लेकिन क्या आप ऐसे महल के बारे में जानते हैं जुसके नीचे दबी है सोने की इट महल की उचाई 500 फीट है इन सीडियों से उपर जाकर आपको दिखेगा मदन महल महल गुरिनाइट की दो चटानों पर खड़ा है जबलपूर की दादी नानिया अपने किस्से कहानियों में अकसर इस महल का जिक्र करती है 19th सेंचरी में गोंडवाना राज्यों की श्वासक राजा मदन शहा ने इससे अपनी पत्नी वीरांगना राणी दुर्गावती के लिए बनवाया था महल में 12 गुफाई है सबी गुफाओं को अब बंद कर दिया गया है एक गुफा तो शीतला माता के मंदर से भी जुरती है माना जाता है कि राणी इन्ही गुफाओं से आना जाना किया करती थी हाला कि गुफाओं का कोई नक्षा आज तक सामने नहीं आया महल का अर्किटेक्चर ना बड़े कमाल का है भुकम और दुश्मन दोनों इसका कुछ नहीं बिगार सकती पता है क्या दुश्मनों से बचने के लिए इस महल को उचाई पर बनाया गया महल इतना उचा है कि इसकी चोटी से पूरा जबलपूर का नजारा दिखता है यहाँ एक ऐसा टावर भी बनाया गया जहां से दुश्मनों पर वार करने का नजारा साफ दिखता था महल से जबलपूर का नजारा देखना है तो आटो से आप इसके लिए तक आसानी से पहुंच सकते हैं यहां से सन्राइज और संसेट बड़ा सुन्दर दिखता है महल की कोई एंट्री टिकेट नहीं है तो नेक्स टाइम जब भी जबलपूर का प्लान बने तो बकलिस्ट में मदन महल को जरूर रखें